हलो फ्रेंट्स वेलकम यो ओल एट गीट अकैडमी डियर ससी जीए का एक्जाम आने वाला आपको पता है नेक्स टीर जो एक्जाम होने वाला था उसको प्रिपॉर्ण करके नवंबर मंत में कर दिया है तो आपकी प्रिपरेशन को जो है अब ज्यादा टाइम बचानी है चार अब जो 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 एक्जाम है तो आपको पूरा स्लेबस आपको मिलने वाला है और यह रिकॉर्डड़ लाइव कोर्स के फोर्म में आपको मिलेगा ठीक है में बात कर रहा हूं इसका जो वालेडिटी है यह 6 मंत का है क्योंकि देखो नवंबर में एक्जाम है और अभी आपक सब्टमबर अगछ सब्टमबर अग्यार्ट मेंर लक रवाला लगवक चार महिने आपके पास है क्योंकि अभी जुलाइव में दस i.12 तारीक ही वा है तो चार महीने आपके पास है पूरा जो भी आपने टाग्ट कर रख तो छे महीने का वालेडिटी है और जो इसका फी था वो 3,000 था क्या था 3,000 था लेकिन अभी ओफर में अगर आप 13 जुलाई से पहले पहले ये कोर्स परचेस करते हैं ये कोर्स में अपना नाम एंडरूल कराते हैं तो आपको ये कोर्स सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन हंड्रे इंकलूजिंग GST आपको ये मिलने वाला थीक है तो अच्छे से प्रप्रेशन करिए चार महीने ऐसा भी नहीं की कम होता है चार महीने भोत है अगर तरीके से प्रप्रेशन करी जाए एक प्रोपर गाइडेंस में प्रप्रेशन करी जाए अवरीधिंग इस पोसिबल ठीक तो आपको गाइड करने के लिए पुरा परिवार है गेट अच्छे से प्रप्रेशन करिए और आपका ये नहीं है कि रिकोर्डेड लाइव कोर्स क्योंकि डियर अभी आप जो है ना लाइव क्लास आप जो इन करेंगे तो चार महीने में उस लेबस कंप्लीट नहीं हो पा और आपके जो अडिशनल डाउट्स है वो भी आपके क्लियर करे जाएंगे पूरी टीम आपके साथ है और ये एक और धमाका है आपके लिए एक और बड़ी न्यूज है दिस इस टेस्सरीज देखो डियर किसी भी एक्जाम को फाइट करने के लिए टेस्सरीज का बहुत इ पड़क टेस्ट है टैनों टेकने किकल आपके कितने टैस्स आपको मिल रहे है और दियर इस सेट्सरीज का कोष्ट जो था वह एक लेते हैं यह प्लिए यह कॉर्स तो और गिस्थेन प्लस जीस्ट में आपको ये मिलने वाला तो जो 600 को सा रहा वह अपकम हो गया है बात तो टेस्सरीज का बहुत बड़ा रोल है या आप भी जानते और नहीं जानते तो बेटा टेस्सरीज देनी चाहिए हम बता रहे हैं ठीक है ना और इसमें आपको बहुत सारे टेस्स मिलने वाले तो अच्छी प्राक्टिस होगी और जब प्राक्टिस अच्छा होता है तो डे स्ट्रेडी को अपना स्टार्ट करिए अब लेट नहीं करना अब सोचने का टाइम नहीं है अब सीधा प्रप्रेशन करनी है ओके डिया तो चलिए मिलते हैं फिर थांक्यू सो मच एंड गुड लग थांक्यू